इस वीडियो में हम सीखेंगे journal entries for revaluation of assets इस पर हम दोग numerical करने जा रहे हैं इससे पहले हमने इससे पिछले चेप्टर में दो numerical partnership पर किये थे यह हमारा partnership पर third numerical है जब भी कोई partner partnership में आता है उस वक्त या इसके इलावा वक्तन फर वक्तन पार्टनर्स अपने तमाम assets को revalue करते रहते हैं यानि वो वैलियोर्स से चेक करवाते रहते हैं कि उनके assets की value जो assets उनके पास हैं building inventory या इसके इलावा जो भी valuable चीज़ें हैं इसी चीज़ें जो economic value को add क कर रही है उसमें उसकी value में इजाफा हुआ है या कमी आई है तो इसको हम लोग valuation कहते हैं तो जब assets करी valuation होती है उस वक्त journal entries क्या पास की जाती हैं यह हम लोग इस numerical में देखेंगे सबसे पहले हमारे पास the value of land be increased by rupees 70,000 यहाँ पर हमें date नहीं दी गई journal entries में हम लोग डेट ल इससे हम लोग land की land को debit करेंगे यूंकि land में इजाफा हुआ है और revaluation account जो है उसमें इजाफा हुआ है उसमें इजाफे को credit किया जाता है तो इस entry में हम लोग valuation account को credit करेंगे इसे उपर अगर हम देखें हिना एन आमना are partners sharing profit of 2 by 6 and 4 by 6. a revaluation of assets are made तो यह जो हमारे पास ratio दी करेंगी वह यहां पर revaluation जब हम लोग तमाम entries पास कर लेंगे तो इसके बाद देखेंगी revaluation करने पर gain हुआ है या loss हुआ है फिर gain होता है या loss होता है उसको इस ratio में distribute किया जाएगा partners के तरमिया तो जो पहली entry है land की वह हम लोग यहां पर पास करते हैं पहली entry है हमने यहाँ लिख लिया क्योंकि date हमें नहीं दी गई थी फिर हमने land account लिखा land account को हमने debit करना है कितनी amount से land में इजाफा हुआ है सत्तर हजार से सत्तर हजार हमने यहां पर लिख दिया इसके बाद हमारा जो revaluation account है उसमें भी इजाफा होगा क्योंकि land की value बढ़ी है तो revaluation account credit होगा revaluation account credit होगा 70,000 से तो यहां पर हम लोग 70,000 लिख देते हैं इसके बाद हमने जो entry की है उसकी हम लोगों ने narration लिखनी है यानि statement जो के show करें जो entry हमने की है वो किसी इसकी है तो यह हमने यहां पर लिखती जो कहें to record the revaluation of asset asset की revaluation होई है और हमने इसको यहां पर record कर लिया अब अगर हम लोग B को देखें ता value of building be depreciated by 45,000 यहां पर बताया गया है कि building की जो value है वो depreciate हुई है यानि उसकी value में उसको building को use करने के वज़ा से कमी आई है अब जब इजाफा होता है तो revaluation account credit होता है value में अब यहां पर building की use के वज़ा से value में कमी आई है तो revaluation account को हम लोग debit करेंगे और building को हम credit करेंगे क्योंकि building asset है और asset में asset के value में कमी आ रही है तो इसकी भी हम लोग entry pass करते हैं तो हमने आप revaluation account को debit किया 45,000 से building को हमने credit किया 45,000 से और यहां पर हम लिख दे लिख दे हैं कि यह building account जो हमारा बनेगा credit होगा 45,000 से क्योंकि building के value में कमी आई है और यहां पर लिख दिया to record the revaluation of asset एक दोफा फिर revaluation हमने asset की की और अब जो asset है वो यहां building है और पहरे जो asset था land था land के value में इदाफा हो रहा है तो हमने revaluation account को credit किया building के value में कमी आ रही है तो अब revaluation account जो है वो debit हुआ इसके बाद जो यहां third चीज़ है वो है allowance for bad debts be credit on accounts receivable by rupees 3000 यानि यहां पर जो बात हो रही है वो यह है कि accounts receivable हमने किसी से amount लेनी है हम अपनी पहले sale card चुके होंगे amount लेनी है और अब जो amount हमने वसूल करनी है उसमें से 3000 amount जो है वो bad debt के तोर पर हमें नजर आ रही है कि वह वसूल नहीं की जा सकेगी time आ गया है लेकिन customer ने नहीं दी वो amount तो हम लोग क्या करते हैं उस वक्त हम उस amount की provision या allowance maintain कर लेते हैं अपने पास और यह जो allowance maintain किया जाता है यह भी revaluation account में से इसकी amount को site पर रखा जाता है यानि एक तरफ अगर revaluation की वज़ा से amount में इदाफा हो रहा है दूसरी तरफ हमें कोई भी doubt है कि amount future में वसूल नहीं होगी तो उस amount से हम revaluation account को कम कर द देते हैं तो यह जो allowance है जो maintain किया है accounts receivable के लिए इस दिये इससे भी हम लोग revaluation account को debit करेंगे क्योंकि यह amount set aside करते हैं हम site पर रखते हैं वह revaluation account में से रखते हैं और यह किस वज़ा से हम debit करेंगे bad debt के allowance के वज़ा से तो हम allowance for bad debt को credit कर देंगे हमने यहां पर third entry भी कर दी revaluation account debit allowance for bad debt account credit amount 3000 और यहां पर हमने रिवारेशन की है account receivable के account receivable asset है इस दिये हमने यहां पर यह लिख दिया इसके बाद है inventory's value be reduced by rupees 40,000 यहांनी inventory की value में बी कमी आई है और किती कमी आई है 40,000 की तो इससे भी हमारा revaluation account debit होगा और 40,000 को हम लोग जो inventory के amount में कमी आई है इस amount को हम लोग credit करेंगे हम लोग यहां पर लिख देते हैं revaluation की inventory की और जितनी value में कमी आई उससे हमने revaluation account को debit किया और inventory को हमने credit कर दिया और यहां पर हमने mention भी कर दिया to record the evaluation of asset अब यहां पर जितनी चीज़े हमें दी गई हैं उनकी हमें लोग ने जर्नल इंडरीज स्पास करनी जब्री वैलियसे में अच्शाभा होता है वाल्यू में इंक्रीज आता है value में increase आता है तो उसको credit किया जाता है हम यह करते हैं कि हम लोग यहां पर 70,000 जितना gain आया हमने वो लिखा फिर अब यहां पर second entry में revaluation जब हमने की तो इसमें decrease आया है उसको हम लोग less कर देंगे और वो है 45,000 और अगर यहां हम C third entry में देखें तो यहां भी revaluation करने के विज़ाद से value में कमी आई है तो इसको भी हम less कर देंगे फिर जो fourth entry है वो भी हमें यह बता रही है revaluation के विज़ाद से loss हुआ है यानि decrease आया है और वो 40,000 का है तो हम लोग इसको अगर minus करें तो यह हमें बदा जलता है कि total 18,000 का loss हमें revaluation करने पर आया है यानि revaluation के तुरू जो gain आया उसमें से हमने revaluation के तुरू जो value में increase आया उसमें से हमने वो तमाम values जो के revaluation करते हुए जिन चीजों के value में कमी आई है उसको हमने less किया है और में पता चला revaluation पर 18,000 का loss आया है अब loss या expense यह जब भी होते हैं तो इनको debit किया जाता है तो हम यहां लिख देते हैं loss on revaluation revaluation पर हमें loss हुआ है और वो है 18,000 का और यह loss हुआ है यह किस वज़ाद से हुआ है यह revaluation account के वज़ाद से हुआ है तो यहां हमने loss को record किया और revaluation account को credit किया और इसको close कर दिया और यहां पर हम लिख देंगे 18,000 जितने का loss हुआ है और यहां पर हम लोग यह narration भी mention कर देते हैं to close the revaluation account यह नहीं revaluation account को हमने close कर दिया अब यहां पर जो हमें loss आया है इस loss को हम लोग distribute करेंगे दोनों partners के दर्मियान पार्टन का जो profit या loss sharing ratio है वो 2 by 6 है हिना का और आमना का है 4 by 6 तो इसी ratio में हम लोग यह loss distribute करेंगे जब loss partners को दिया जाता है पार्टन को जाता है तो उनके capital account में कमी आ जाती है capital account में कमी आने को debit किया जाता है तो यहां 18,000 का loss है 2 by 6 हमने किया तो यह 6,000 आया और 4 by 6 किया तो यह हमारे पास 12,000 आया तो हम लोग इसको दोनों partners में distribute कर देंगे तो पहले जो 2 by 6 है वो है हिना का तो हम लोग यहां पर लिखते हैं कि हिना के capital को जो हमने reduce किया है वो 6000 से capital में कमी आई है और यहां पर हम लोग यह लिखते हैं और यहां पर amount है 6,000 यहां amount लिखती है इसके बाद आमना के capital में जितना आमना को profit का share दिया जाता है अब loss अगर हुआ है तो loss भी उसी proportion से 18,000 multiply 4 dividing by 6 12,000 तो 12,000 का loss भी आमना को bear करना पड़ेगा और आमना का capital account जो है वो इस amount से कम हो जाएगा और हम लोग यह जो loss on revaluation account हम लोगों ने उपर record किया है इसको हमने close किया है आमना और हिना के capital में तो इसको हम लोग यहां पर credit कर देंगे और इसकी amount है 18,000 तो यहां हम 18,000 लिख देंगे और यह जो entry हमने pass की है इस entry की explanation को हम लोग यहां पर लिख देंगे to record the distribution of loss on revaluation यह जो loss हुआ है उसको हम लोगों ने हिना और आमना को distribute कर दिया है तो इस video में हम से require किया जा रहा था कि assets को जब revalue किया जा रहा है उसकी general entry pass करें तो हमने assets को पहले revalue करने की general entry pass की उसके बाद हमने इस revaluation account को close किया और चेक किया कि loss आ रहा है net या gain आ रहा है उसके बाद loss आया हमारा और उस loss को हमने हिना के capital account में और आमना के capital account को उस loss की amount से कम कर दिया यानि इनको charge कर दिया तो इस video में हमने सीखा किस तरह से revaluations related journal entries को pass किया जाता है उसके तरहा है अर्व जामार मेंarya